हेलो फ्रेंट्स विल्कम है आपके अपनी यूट्यूब चैनल अनुकम वियूटोपिया में फ्रेंट्स जैसे की गर्मियों का सीजन चल रहा है और ऐसे में हमें अपनी इसकीन की देख बाल कुछ जादा ही करना चाहिए नहीं तो क्या होता है बहुत ही जादा पसीने आते है और जिसे हमारे जो इसकीन के पोर्स होते हैं वो बंद हो जाते हैं और उसे बहुत सारी समस्या आने लगती है जैसे की चेरे पर पिंपल्स आ जाते हैं तरह तरह के दाने आने लगते हैं कभी कुछ ऐसा रेड कलर के दाने आने लगते हैं नहीं तो वाइड कलर के एक दाने जो अगर एक बार चेरी पर निकल जाते है ना तो इसे ठीक करना काफी मुश्किल हो जाता है किसी भी तरीके के जो दाने उते चेरी पर आने का सबसे बड़ा रीजन होता है कि हमारी जो इसकी फोर्स है वह अच्छे से सब नहीं हो पाए है तो अपनी iskin夫 कि सपाइग बहुत ही ज्यादा जरूरी हो जाता है यह खास कर समर सीजन में क्योंकि व Då선 या लाए से जहाते हैं जिसके वज़ासे हमाषी स्सस्थी रेमेडियक की बहुत क्सार्द करनें वाली हैं अगर आप अपनीunch NT 10 इस तद रेके ताइट और ग्लोइंग भी दिखेगा और बहुत ही ज़्यादा सस्ती सी रेमडी है तो यह कौन सी चीज है यहाँ पर मैं आप लोग को बताने वाली हूं आज आइस क्यूब तिरेपी तो यह आइस क्यूब जो की इस हार गरों में गर्मियों की सीजन में मिल जाएगा तो यह आइस क्योब फ्रेंट्स हमारे स्किन के लिए बहुत ही इंपोर्टिंट होता है और इसे अगर आप लगाओगे तो आपके चेरे पर बहुत सारी एफेक्ट मिलेंगे बहुत सारे में क्या-क्या एफेक्ट आपको मिलने वाला है तो मैं आप लोग को बताने वाली हूँ इस वीडियो में तो आप लोग से एक रिफ्वेस्ट है कि प्लीज अगर आप मेरे चैनल पर फश्ट बार आए हैं तो चैनल को सस्क्राइब कर लीजिएगा वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक भी किजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर फश्ट बार आए हैं तो सस्क्राइब किये विना विल्कुल मत जाएएगा और ज्यादा पसंद आ रही है तो वीडियो को सेर भी कर दीजिएगा ये सब प्री है जैसा कि आप लोग चानत साथ ही आपको मेकप टेटोरियल भी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे अगर आप किसी भी टापिक पर वीडियो चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता भी सकते हो मैं आप लोग के लिए वीडियो जरूर बनाओंगी तो फ्रेंस यहाँ पर मैं बात कर रही थ इस तरह हलके हलके हातों से मसाज करेंगे तो आपकी स्किन पोर्स बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाएंगे तो जरूरी लेकिन आपको और भी एप्रेक्ट में क्या है कि आपकी इसकिन जो है काफी ज़्यादा टाइट आपको दिखेंगी आपके चेरे पर पाइन लाइन न लेखेगा मात्र यह वाटर का आइस क्योब इसमें कुछ भी नहीं रहेगा बस आप इस आइस कूब को लीजिए और अपने पूरी छेड़े पर हलकी हलकी हाथ उसी मसाज कीजिए और यह नहीं है कि आप एक दिन में तीन से चार आइस क्यूब लगा डालो तीन से चार नहीं लगाना है जादा से जादा आप एक या दो आइस क्यूब को लगा सकते हो और जिने आइस क्यूब नहीं सूट करता है कुछ लोग ऐसे भी है जिनको नहीं सूट करता लगाने पेड़े से जा जाती है लाल हो जाती है स्कीन तो उनके लिए क्या है कि आप लगा सकते हो लेक अगर जैसे आप बहुत ही जादा तक लेक्टाप पे या टैपलेट पे या आप कंप्इोटर पे मुभाइल पर काम करते हो तो आप बहुत ही जादा थकी सी महसुस करते हो तो आप आप entsprechend को तो यह सारे इफेक्ट भी मिलेंगे साथ आपकी अच्छा सा मैसूस होगा तो आप आइसी कहने से एक बार ज्लीज कीजिए एक बार क्या अप व oneself जिए लेली तेखेंगे कितना च्छा गलो आपको फ्री में ही मिल जाने वाला ना तो आपका एक पैसा करच होगा और ना ही आपका समय और साथ ही आपको बहुत ही सस्ती सी रैमडी में बहुत ही अच्छा एफेक्ट मिल जाएगा और आप चाहे तो इसका थिरेपी भी कर सकते हो थिरेपी करने के लिए क्या करना है इस थिरेपी को करने के लिए आपको डेली नहीं करना है आपको बीक में एक बार करना है यह जितने आइस क्यूब हैं सब आपको एक कंटीनर में निकाल लेना है और निकालने के बाद आपको पूरा चेरा ऐसे ही डिप करना है और डिप करने के बाद निकाल देना है फिर डिप करना है फिर निकाल देना है इस तरीके से आपको चार बार करना है चार बार से जादा नहीं करना है और इस तरीके से अगर आप करोगे आपका पूरा का पूरा इसकीन एकदम relax फिल करेगा साथ ही pores की गंदिये भी निकल जाएगी इसकीन tight सी फिल करेगी और इसको इस therapy करने के बाद आप अपने चेली पर मोस्टराइजर जरूर लगाएगा मोस्टराइजर लगाकर massage कीजिएगा और बस ये हो गई therapy अगर आपको ठिरेपी करना है तो बीक में एक बार कीजिए और अगर आपको ice cube लगाना है तो आप डेली लगा सकते हो एक ice cube जादा नहीं एक या दो इससे जादा बिल्कुल गिनी तो friends आप लोग को I hope मेरी वीडियो पसंद आई होगी पसंद आईगे तो क्या करना है आगे तुम्हें बता दी हूँ बारवा नहीं बताना है तो friends मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाई